Hello friends, welcome to Ankita's food corner. Friends, आज आपको मिलने वाली है बीटरूट और आंवले से बनी हुई ये बिल्कुल ही चटपटी सी mukhwas recipe. फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत बढ़िया लगता है और आप इसका कलर तो देख ही सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। प्लस आप इसे आसानी से घर में बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल कम दाम में। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। आंवला बीटरूट मुखवास के लिए मैंने दो बीटरूट और आधा के जी आंवला लिया है। अब बीटरूट को हम अच्छी तरह से वॉश करके छील लेंगे। अगर साफ़ सुथरा है तो आप सिर्फ उसे धोकर ही यूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं आगे। तो फ्रेंड्स, अब हम एक परात ले लेंगे या फिर कोई थाली ले लेंगे और ये ग्रेटर ले लेंगे, क्योंकि हमें इसे ग्रेट करना है, कद्दूकस करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आंवला को ग्रेट कर रही हूँ। फ्रेंड्स, इसके बीज को हम फेंक देंगे, यूज़ नहीं करना है, और बीज के आसपास जो रेशे लगे होते हैं वो भी यूज़ नहीं करना है। बस इसका हमें बाहर वाला एरिया ही यूज़ करना है आंवले का। संभाल कर ग्रेट करिएगा, वरना हाथ में चोट लग सकती है। फ्रेंड्स, ये जो बीटरूट और आंवले का मुखवास है वो काफ़ी हेल्दी होता है, क्योंकि विटामिन सी, आयरन और बाकी मिनरल से भरपूर है ये। तो आंवले को मैंने ग्रेट कर लिया है और साथ ही अब मैं यहाँ बीटरूट को भी ग्रेट कर रही हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से हम बीटरूट को भी ग्रेट कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये जब आंवला और बीटरूट मिक्स होता है ना, उसका बहुत बढ़िया कलर आता है। तो यहाँ ग्रेटिंग का काम हो चुका है, चलते हैं आगे। अब एक बोरी ले लेंगे या फिर आप प्लास्टिक ले सकते हैं कोई सा भी जिस पर आप सुखा सकें, या फिर आप कॉटन का क्लोथ भी ले सकते हैं, बट उसमें चिपकने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो मैं यहाँ पर चावल की बोरी ले रही हूँ, इसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब ये दोनों को मिक्स करके इस पर हम डाल देंगे सूखने के लिए। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखना है, धूप में नहीं सुखाना है इसे, छाँव में ही सुखाना है। घर के अंदर पंखे के नीचे रख दीजिए तो वो जल्दी सूखेगा, लेकिन धूप में आप इसे मत ले जाइएगा बिल्कुल भी। इसे बिल्कुल अच्छे से इसकी जो परत है बिल्कुल पतली सी फैला दीजिए अच्छी तरह से बोरे के ऊपर, ताकि ये जल्दी सूख जाए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारा नमी है, इसमें पानी है, तो जल्दी से सुखाने के लिए इसे बिल्कुल ही फैला दीजिए बिल्कुल अच्छी तरह से पतले लेयर में। फ्रेंड्स, पूरे एक दिन के लिए उसे सूखने देंगे छाया में। उसके बाद ये देखिए, उसका काफ़ी सारा नमी जो है वो सूख गया, पानी सूख चुका है। तो अब दूसरे दिन हमें क्या करना है कि इसमें मसाला ऐड करना है। तो क्या मसाला है वो आपको मैं दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, सबसे पहले डेढ़ सौ ग्राम मिश्री है, इसे मैंने बिल्कुल पाउडर बना लिया है। आप डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम मिश्री यूज़ कर सकते हैं इतने में। उसके बाद ये सौंफ है, तीन बड़े चम्मच है, यानी ती, थ्री टेबल स्पून टेबल स्पून से तीन चम्मच ले लेंगे। उसके बाद ये देखिए, एक छोटा चम्मच मैंने लिया, वन टीस्पून हींग, वन टीस्पून यानी एक छोटा चम्मच काली मिर्च है, इसे भी मैंने दरदरा ही पीस लिया है। और उसके बाद ये देखिए, एक छोटा चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया है। उसके बाद एक छोटा चम्मच रेगुलर वाइट सॉल्ट, यानी जो नॉर्मल हम घर में नमक खाते हैं वो, और एक छोटा चम्मच काला नमक है यहाँ पर। तो बस इतना ही मसाला हमें चाहिए, इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए।
तो फ्रेंड्स, अब इन मसालों को इसमें हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, लेकिन हमें इन मसालों को तभी ऐड करना है जब इसका नमी थोड़ा सूख जाए, यानी एक दिन आप उसे पहले सुखा लीजिए, उसके बाद ही हम इन मसालों को इसमें ऐड करेंगे। बहुत, क्योंकि पूरा कम्प्लीटली ड्राई नहीं होगा, पूरा ये सूखेगा नहीं एक दिन में, इसका बस नमी जो है, एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये फाइनली अब यहाँ मिश्री डाल रही हूँ मैं इसमें, सारे मसाले मैंने इसमें मिक्स कर दिए हैं, बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अभी इसमें थोड़ी थोड़ी नमी भी है तो ये हमारे बीटरूट और आंवले के साथ बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि इसका टेस्ट कैसा आता है, तो आप सबने हाजमोला तो खाया ही होगा या अनारदाना खाया होगा, खट्टा मीठा, ऐसे जो भी मिलती हैं गोलियां या गटागट है, तो उस टाइप का इसका टेस्ट आता है, काफ़ी चटपटा लगता है, बहुत बढ़िया लगता है खाने में। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने मिक्सिंग कर लिया है, बहुत अच्छी तरह से पूरा मिक्स हो चुका है ये। काफ़ी इसमें अभी नमी आएगा क्योंकि इसमें मिश्री और जो नमक हमने यूज़ किया है उसकी वजह से। ये देखिए फिर से इसमें थोड़ा सा नमी आ गया है। तो इस बार मैं इसे क्या कर रही हूँ, प्लेट पर ही सुखा रही हूँ क्योंकि इसका क्वान्टिटी सूख कर थोड़ा कम हो गया है। तो दो प्लेट ले लिया है मैंने और उसी में इसे अच्छी तरह से इसमें फैला दिया है मैंने। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो प्लेट में फैलाइए या फिर जो आपने पहले जिस पर सुखाया था, बोड़ी पर या फिर प्लास्टिक पर, जिस भी चीज़ पर आपने सुखाया था उस पर भी आप इसे ड्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब इसे एक दिन और सूखने के लिए देंगे और मैं आपको एक दिन के बाद फिर से दिखाऊंगी कि एक दिन बाद ये कैसा हो जाता है। तो चलिए देखते हैं। एक दिन तक ये भी अच्छे से सूख चुका है, फ़ैन के नीचे ही सूखा है, मैंने इसे धूप में नहीं डाला है। अब देखिए बहुत हद तक इसकी जो नमी है वो चली गई है, यानी ये अच्छी तरह से थोड़ा सूख गया है अब एक दिन के बाद ही इसे, लेकिन ये कम्प्लीटली ड्राई नहीं हुआ है तो इसे और सुखाएंगे। सो फ्रेंड्स, अब मैं आपको ये नेक्स्ट डे दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर लगभग हमें तीन दिन हो चुके हैं इसे सुखाते हुए, तो तीसरा दिन ये ऐसा है। तो अब मैं इसे दूसरे प्लेट में ही ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ क्योंकि अब दो प्लेट की ज़रूरत नहीं है, बहुत हद तक ही सूख चुका है। इसमें ही इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे और लंबे समय तक रखना है तो छाए में ही सात से आठ दिन लग जाते हैं। मुझे इसे सुखाने में पूरे सात दिन लग गए थे। तो अब मैं आपको पूरे सात दिन के बाद दिखाती हूँ कि अब ये कैसा हो गया है। तो ये देखिए, अब मैं आपको इसे हाथ पर रख के दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं इसका एक एक स्ट्रैंड, एक एक लच्छा अलग से दिख रहा है, कलर बहुत बढ़िया आ रहा है। तो अब एक ज़रूरी बात फ्रेंड्स, हमें इसे छाए में ही सुखाना है सात से आठ दिन तक। आप कहाँ रहते हैं इस पर भी निर्भर करता है, आपके आसपास का टेम्परेचर कैसा है, एनवायरनमेंट कैसा है। तो सात से आठ दिन, दस दिन भी लग सकते हैं सूखने में। बहुत बढ़िया इसका कलर आया है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे ये mukhwas recipe कैसी लगी वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइए। मेरे ये वीडियो अच्छी लगी है तो LIKE ज़रूर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक SCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SCRIBE कर लीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को SHARE कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, इससे मेरे वीडियोज़ आप फ्यूचर में भी देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, बीटरूट और आंवले का मुखवास बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।